हे एवरीवन नमस्ते welcome back to my channel Aarti makeover. तो आज का इस आउटफिट देख के तो आप समझ ही गए होंगे मैं करने वाली हूँ हल्दी मेकअप लुक, क्योंकि मुझे कमेंट आ रहे थे कि हल्दी मेकअप करो, हल्दी का मेकअप एक लुक क्रिएट करो। तो मैंने सोचा कि चलो फटाफट से उसको कर ही लेते हैं, बहुत दिन से टाइम ही नहीं मिल रहा था करने का। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस को ना अच्छे से फेस वॉश कर लिया था, क्लीन कर लिया था। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ tonor, आप चाहो तो कोई भी गुलाब जल यूज़ कर सकते हो। और ये वाले लुक को क्रिएट करने में ना आपको सिर्फ पंद्रह मिनट लगने वाले, अगर आप खुद से भी क्रिएट करते हो तो। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना, स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा प्रोसेस बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे उसके बाद मैंने लगाया था Ponds का gel moisturizer, जो विंटर के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद मुझे याद आया कि मुझे पहले sunscreen लगाना था, उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाना था, बट कोई बात नहीं, मैं भूल गई तो मैंने बाद में लगा लिया था। तो मैंने यहाँ पे sunscreen यूज़ कर लिया था क्योंकि ना धूप होती है, हल्दी लगाते हैं फेस पे, तो इसीलिए स्किन को ना प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आपको स्किन केयर मेकअप की जो बिफोर स्किन केयर होती है ना, वो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके बाद मैंने यूज़ किया था लैक्मे का ल्यूमी क्रीम, जिसको लगाते ही देख सकते हो फेस पे बिल्कुल अलग सी शाइन आ गई है। तो अगर आप कोई भी चीज़ लगा रहे हो ना फेस पे, उसके बाद आपको कम से कम भी थर्टी सेकेंड या फिर एक मिनट तक आपको रुकना है, उसके बाद ही कोई नेक्स्ट प्रोडक्ट लगाओ। अगर आप तुरंत तुरंत लगाते जाओगे ना तो वो लुक नहीं आएगा। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे जो भी लगा रही थी ना, उसके बाद मैं थर्टी सेकेंड तक वेट कर रही थी। और अभी देख सकते हो मेरे फेस पे ना एक पिंपल आ गई, क्योंकि बहुत दिन से मुझे इधर उधर ट्रैवलिंग करनी पड़ रही है, उस वजह से ना डस्ट की वजह से मेरे फेस पे आ गए हैं पिंपल और मुझे इतना ज़्यादा पेन हो रहा है ना, मुझे पता नहीं इसको ठीक कैसे करूँ। उसके बाद अब लगाएंगे हम डायरेक्ट फाउंडेशन। तो फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ Clourbar का ये फाउंडेशन, एमिनो एसिड फाउंडेशन है, जिसका ना पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, बट ये काफ़ी ज़्यादा थिक बेस फाउंडेशन है जो कि मेरी स्किन में नहीं जाता है। लेकिन भी बहुत लोगों के साथ ऐसा होता है कि उनके पास ऐसा थिक बेस का आ जाता है और उनको समझ नहीं आता है क्या करें। तो उसके लिए आप उसमें ना ऐसे कोई भी सीरम या फिर जो फेशियल मेकअप ऑयल होता है, सीरम होता है, आप ऐसा कुछ भी मिक्स कर सकते हो और फिर अप्लाई करना वो काफ़ी ईजीली लग जाता है। तो मैंने यहाँ पे Clourbar का आर्गन ऑयल लिया था जो सेवन इन वन है, जिसको आप हेयर, नेल्स, फेस पे, नाइट केयर, स्किन केयर कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने फाउंडेशन में उसको जस्ट एक ड्रॉप मिक्स कर लिया था और अपने फेस पे उसको अच्छे से ब्लेंड करके लगा लिया था। और उसके बाद ना मैं इसके ऊपर थोड़ा सा और makeup fixer स्प्रे करूँगी और उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करूँगी। इससे जो है ना आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहता है, क्योंकि मेकअप हल्दी में ना लॉन्ग लास्टिंग रखना बहुत ज़रूरी है, वरना क्या होता है पानी डालते हैं, हल्दी लगा देते हैं तो मेकअप तुरंत उतर जाएगा अगर आपका मेकअप लॉन्ग लास्टिंग नहीं होगा तो। और अभी आप देख सकते हो ब्लेंड करने के बाद फाउंडेशन में कितनी ज़्यादा अच्छी सी शाइन आ रही है। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे PAC का कंसीलर।
जिसको मैं हल्का हल्का सा अपने अंडर आई के नीचे थोड़ा सा नोज़ पे और जहाँ मेरी पिंपल थी ना बस वहीं पे लगाऊंगी, एक्स्ट्रा कहीं पे भी नहीं लगाने वाली हूँ। और उसको भी अगर आप चाहो तो ब्रश या फिर ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड कर लो। बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, मैं बहुत ही मिनिमल मेकअप यूज़ करके ये वाले लुक को क्रिएट करने वाली हूँ। बिल्कुल भी हैवी नहीं करेंगे या ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, वरना मेकअप बहुत ज़्यादा हैवी लगता है। और डे टाइम में होती है हल्दी तो हैवी मेकअप और भी नहीं अच्छा लगता है। अगर नाइट टाइम में आप कोई मेकअप कर रहे हो तो आप हैवी कर सकते हो, बट डे टाइम में मेक श्योर कि आप जो मेकअप है ना उसको थोड़ा सा लाइट ही रखो। तो यहाँ पे देखो ब्लेंड करने के बाद मेरी स्किन कितनी ज़्यादा स्मूथ लग रही है। और अब जब भी कुछ भी फाउंडेशन लगाओ या कंसीलर तो याद रखना अगर आपको नेक में और अपने कान को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, अगर आप उसको छोड़ दोगे तो वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट लगता है। तो अब आती है आई मेकअप की बारी। उससे पहले मैं कर लूँगी बेकिंग। तो मैंने अंडर आई के नीचे ना Miss Claire का लूज़ पाउडर लगा लिया था जो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। और फिर मैंने ना ऑफ कैमरा अपनी एक आई मेकअप कंप्लीट कर ली थी और इस आई मेकअप को कंप्लीट करने में ना सच बताऊँ सिर्फ और सिर्फ दो मिनट लगते हैं। तो मैं आपको ना यहाँ पे थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ कि मैंने ये आई मेकअप को कैसे कंप्लीट किया और आप भी कर सकते हो बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से। तो सबसे पहले मैंने ना एक Huda Beauty का ये न्यूड पैलेट ले लिया था, जिसमें से एक ब्राउन कलर का शेड लेके ना मैंने क्रीज के ऊपर अप्लाई कर दिया था और हल्का सा कॉर्नर पे लगा दिया था। फिर मैंने लिया था पर्पल कलर, क्योंकि येलो के साथ ना पर्पल ऑरेंज ये सब बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉम्बिनेशन जाता है। तो मैंने हल्का सा पर्पल कलर लेके ना अपनी हाफ लीड पे लगा दिया था आई बॉल्स के जितना, आ, उसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया था। और उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया ये Mars का eye shadow palette जो मैंने रिसेंटली नायका से मंगाया है और इसकी पिगमेंटेशन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, बहुत अच्छी है। उसके लिए मैंने यहाँ पे ना एक येलो कलर का इसमें शिमर शेड और एक मैट है। तो सबसे पहले मैंने ना यहाँ पे मैट वाला शिमर वाला जो है ना उसको लिया था और उसको अच्छे से अप्लाई कर दिया था। और मैं ना बार बार मेरे ना मिरर का है वो गुम हो जा रहा था, तो मैंने एक आई शेडो के पैलेट में जो मिरर होता है ना उसमें ही देख देख के लगा रही थी। तो पहले मैंने एक शिमर शेड लगाया था, उसके बाद ना मैट कलर का आई शेडो ना उसको लगाया था। इससे ना जो आपकी पिगमेंटेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है एंड बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है जो आई मेकअप है। वरना येलो कलर अगर जल्दी से ना बहुत सारे आई शेडो पैलेट में से नहीं चढ़ता है। बहुत लोग पूछते हैं आई शेडो पैलेट कैसे पहचाने। अगर आपके आई शेडो पैलेट में येलो कलर है ना तो आप उसको थोड़ा सा स्मच करके लगा के देखो, अगर वो आपके हाथ में ईजिली आ जा रहा है, वो पिगमेंटेशन अगर है ना तो आई शेडो बहुत अच्छा है, क्योंकि जल्दी से येलो कलर का ना पिगमेंटेशन कहीं भी नहीं चढ़ता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे येलो कलर का लगा के ना एक ब्लेंडिंग ब्रश है ना दोनों को अच्छे से मर्ज कर दिया था और मिक्स कर दिया था, ताकि आई मेकअप जो बिल्कुल इवनली लग जाए, ऐसे ना लगे कि दो कलर हमने अप्लाई किया हुआ है। Then apply करेंगे यहाँ पे आईलाइनर। आईलाइनर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ लिक्विड आईलाइनर जो है Color Essence का, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, इंस्टेंटली सूख जाता है, लॉन्ग लास्टिंग है, वाटर प्रूफ है, निकलता भी नहीं है ईजिली। तो मैंने यहाँ पे एक विंग लाइनर लगा लिया था।
लाइनर लगाने के बाद ना मैं यहाँ पे काजल लगाने वाली हूँ। तो काजल लगाने का ना एक तरीका मैं बताती हूँ। आप लोग बहुत लोग क्या करते हैं, काजल लगाते हैं लेकिन इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर में ना थोड़ा थोड़ा सा छोड़ देते हैं, इसीलिए ना वो थोड़ा अधूरा लगता है। तो जब भी आप काजल लगाओ ना तो बिल्कुल इनर कॉर्नर से आउटर कॉर्नर तक अच्छे से लगाओ और थोड़ा डार्क काजल लगाओ अगर आप हैवी मेकअप कर रहे हो तो। अगर डार्क काजल नहीं लगाओगे ना तो आँखें बहुत ही ज़्यादा अधूरी अधूरी लगती है। तो मैंने यहाँ पे काजल लगा लिया था और फिर एक फ्लैट ब्रश लेके ना उसी काजल को ना मैंने थोड़ा सा ब्रश पे ले लिया था और अपने जो वाटर लाइन होती है ना उसके नीचे तरफ थोड़ा सा लैश के नीचे तरफ हल्का हल्का सा ब्लैक कलर से ब्लेंड कर लिया था। देख सकते हो आइज़ कितनी ज़्यादा बोल्ड लग रही है एंड कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। और ये वाले लुक को क्रिएट करने में ना सच बताऊँ आपको सिर्फ दो मिनट लगने वाला है ये वाले आई मेकअप को करने में, आप लोग ज़रूर ट्राई करना। फिर मैंने ना उसी ब्रश से ना थोड़ा सा ना पर्पल कलर का शेड ले लिया था और उसे ब्लैक कलर के नीचे हल्का हल्का सा ब्लेंड कर दिया था, बिल्कुल पता नहीं चलेगा, ऐसे आपको स्मज करके ब्लेंड कर देना है। एंड देखो मेरा आई मेकअप जो वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका था। अब मैं यहाँ पे ब्राउज़ को भी कर लूँगी। तो ब्राउज़ को भी बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना, हल्का सा ब्लैक और हल्का सा ब्राउन कलर का शेड लेके मैंने बहुत ही लाइट लाइट सा किया क्योंकि मेरे ब्राउज़ ऑलरेडी डार्क है तो मुझे नीड नहीं है और मुझे ज़्यादा डार्क आईब्रो बिल्कुल भी नहीं पसंद है, जो मेरे नेचुरल है ना वैसे ही देखनी चाहिए। बट क्या होता है फाउंडेशन वगैरह लगाते हैं ना तो आईब्रोज़ वगैरह पे लग जाते हैं, तो इसीलिए मैं हल्का हल्का सा ब्रोज़ को फिल कर लेती हूँ। उसके बाद आप लोग को तो पता ही है ये मेरा फेवरेट ब्लश है, Blue heaven का है, बट ये बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, लिप एंड चिक टिंट है। सच बताओ यार पाउडर ब्लश लगाना आप छोड़ दो, सबसे बेस्ट होता है क्रीम ब्लश या फिर आप लिक्विड ब्लश लगाओ, उससे जो शाइनिंग आती है ना, देख सकते हो मैंने थोड़ा सा लगाया और कितनी ज़्यादा अमेजिंग से शाइन आ रही है। फिर मैं अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे Glam 21 का highlighter, जिसको थोड़ा सा चिक्स पे, नोज़ पे और अपने लो अपर लिप्स और लोअर लिप्स पे हल्का हल्का अप्लाई कर लेंगे। लास्टली बारी आती है एंड फाइनली आती है लिपस्टिक की बारी। यार उसके बिना तो मेकअप अधूरा ही होता है, जब तक लिपस्टिक ना लगे लगता ही नहीं कि मेकअप पूरा हुआ है। तो मैंने यहाँ पे यूरोप गर्ल का लिपस्टिक पैलेट लिया है, जिसका रिव्यू मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था बहुत पहले, जो कि बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। क्रीमी मैट है ये, बिल्कुल भी जल्दी से नहीं जाती है। तो मैंने यहाँ पे दो तीन शेड को मिक्स करके ना एक हल्का सा लाइट पर्पलिश शेड बनाया है लिपस्टिक का। कैमरे में थोड़ा सा लाइट दिख रहा है बट सामने से थोड़ा सा डार्क था और ये लगाने में बहुत ही ज़्यादा स्मूथ थी, बहुत ईजीली लग जाती है। लिपस्टिक के बाद मैं करूँगी यहाँ पे अपने मेकअप को सेट, उसके लिए मैं करूँगी यहाँ पे makeup fixer. लेकिन यार हमेशा ना मैं एक चीज़ भूल जाती हूँ जो आज भी भूल गई, और मेरे साथ ये हमेशा होता है, मैं ना मस्कारा लगाना फिर भूल गई। तो अभी मैं मस्कारा खोजती हूँ और फटाफट से मस्कारे को अप्लाई कर लेंगे। मैं आज लैशेस नहीं लगाने वाली हूँ क्योंकि मुझे आज लैशेस की नीड नहीं लग रही है। अगर आप चाहो तो आप आई लैशेस भी लगा सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मस्कारा लगा लिया। तो अब चलो फटाफट से अपनी ज्वेलरी पहनते हैं, हेयर स्टाइल करते हैं एंड अपने लुक को कंप्लीट करते हैं।
तो ये है मेरा फाइनल लुक। मैंने हेयर स्टाइल में कुछ भी हैवी नहीं किया है, बहुत ही सिंपल सा हेयर स्टाइल रखा हुआ है, सामने से थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया है और मेरे पास अभी यही ज्वेलरी अवेलेबल थी तो मैंने इसी को पहन लिया है। कैसा लग रहा है मेरा ये वाला लुक कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलना एंड कमेंट करना कि आप लोग और कौन सा वीडियो देखना चाहते हो नेक्स्ट, ताकि मैं वो ज़रूर लेके आऊँगी। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.